जिस समय Akhilesh Yadav अपने परिवार के साथ, यानी अपनी पत्नी डिम्पल यादव, अपने चाचा और अपने भाइयों के साथ अपने पिता मुलायम सिंह यादव का अस्थि विसर्जन कर रहे थे, प्रयागराज में संगम किनारे वो पूजा पाठ कर रहे थे, ठीक उसी समय प्रयागराज से कुछ ही दूर पर लखनऊ में एक राजनीतिक घटना हो रही थी। Samajwadi Party के एक बड़े मुस्लिम चेहरे इमरान मसूद bsp की सुप्रीमो, bsp की बॉस mayawati से लखनऊ में मुलाकात कर रहे थे। आखिर इस मुलाकात के बाद यूपी की राजनीतिक तस्वीर कितनी बदल जाएगी, कैसी होगी, Akhilesh Yadav का कितना नुकसान होगा और mayawati का कितना फायदा है, आज इसी पर हम बात करेंगे विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं पंकज झा और आप देख रहे हैं मेरे साथ अंदर की बात पंकज झा के साथ। ये जो अचानक से चीजें बदली हैं, यानी इमरान मसूद साइकिल छोड़कर अब हाथी पर सवार होने जा रहे हैं, इससे पश्चिमी यूपी में Samajwadi Party को कितना नुकसान होगा या फिर bsp को इसका कितना फायदा हो सकता है। वो bsp जो पिछले ही विधानसभा चुनाव में, जो इसी साल की शुरुआत में हुए थे, उस bsp जितनी बड़ी पार्टी को सिर्फ एक विधायक पर ही संतोष करना पड़ा था। तो इमरान मसूद के पार्टी छोड़ देने से आखिर क्या हालात बदलेंगे, आखिर इमरान मसूद कौन है, उनकी राजनीति किस किस्म की है, इसी पर हम चर्चा करते हैं धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते। आमतौर पर अगर आप गूगल में जाएंगे और सर्च करेंगे ना इमरान मसूद का नाम लिखते ही, तो एक वीडियो पॉपअप करेगा और वो वीडियो जो है वो काफ़ी विवादों वाला है, सालों तक सुर्खियों में रहा। वो 2014 के लोकसभा चुनाव का है, जब वो saharanpur से Congress के उम्मीदवार हुआ करते थे इमरान मसूद, और तब उनका एक वीडियो वायरल हुआ था। और उस वक्त नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बने थे। 2014 में वो बीजेपी के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार थे और उनके खिलाफ उनका बोटी-बोटी वाला बयान जो है, वाला बयान जो है वो बहुत विवादित हुआ था। उस पर मोदी ने बाद में, उस वक्त तो नहीं, पाँच साल बाद 2019 में भी चुटकी ली थी। लेकिन आखिर क्या कहा था, इसमें थोड़े बीप भी करने पड़ेंगे उस बयान को कि आखिर इमरान मसूद ने ऐसा क्या कहा था, पहले जरा उसको सुन लीजिए, उससे अंदाजा हो जाएगा कि आखिर इमरान मसूद किस किस्म के नेता हैं और उनकी पॉलिटिक्स का बेस क्या है। जरा उसको सुनिए जो 2014 में इमरान मसूद ने कहा था।
ना मरने से डरता ना मारने से डरता, दोनों से नहीं डरता। और भाई ड्रामेबाजी करने को कोई कुछ ही कर ले, नरेंद्र मोदी से कौन लड़ेगा? नरेंद्र मोदी से हम लड़ेंगे जो ठोक के जवाब देना जाने। वो गुजरात समझ रहा, चार परसेंट मुसलमान है गुजरात में, यहाँ बयालीस परसेंट मुसलमान है, यहाँ गुजरात बना दे।
imran masood, imran masood.
इमरान ने जब ये बात कही थी, 2014 का लोकसभा चुनाव हो रहा था और ये सब बयान देने के बावजूद भी राहुल गांधी ने उनके लिए saharanpur जाकर प्रचार किया था और उसके बावजूद इमरान मसूद चुनाव हार गए Congress उम्मीदवार होने के नाते और वहां से बीजेपी के राघव लखनपाल जीते थे। इमरान मसूद विधायक तो एक ही बार रहे, उसके बाद हर चुनाव हारते रहे, जो भी चुनाव लड़े पार्टियां भरे बदल ली उन्होंने। और ये पहला मौका था 2022 का विधानसभा चुनाव का जब वो खुद चुनाव नहीं लड़े, वो चुनाव लड़वा रहे थे। मजबूरी का नाम है यही कि वो घूम घूम कर कह रहे थे इस बार मैं नहीं हूं, आप फलाने Samajwadi Party के उम्मीदवार को जिताइए। आपको बताऊं, इमरान मसूद 2007 में Samajwadi Party के टिकट पर विधायक बने थे। पहली बार, ये पहला मौका होगा इमरान मसूद के करियर में जो Samajwadi Party में रहे, Congress में रहे, राष्ट्रीय लोकदल में रहे, लेकिन पहली बार वो bsp में जाएंगे। अचानक से उनके पाला बदलने के पीछे को भी थोड़ा समझिए। वो कहानी कुछ यूं है कि उन्हें खून का घूंट पीकर रहना पड़ा। 2022 में वो चाहते थे कि saharanpur की किसी विधानसभा सीट से वो चुनाव लड़ लें। वो लड़ाकू हैं, हर हाल में चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो विधानसभा का चुनाव हो या लोकसभा का चुनाव हो, वो चुनाव लड़ना चाहते थे, इसीलिए वो Samajwadi Party में चले आए थे। हालांकि वो Congress में राष्ट्रीय सचिव थे, प्रियंका गांधी के करीबी नेताओं में उनकी गिनती होती थी। उससे पहले वो उत्तर प्रदेश Congress कमेटी के उपाध्यक्ष भी रहे। 2014 का लोकसभा चुनाव वो Congress के टिकट पर लड़े, 2019 का लोकसभा चुनाव भी वो Congress का टिकट पर लड़े, 2017 का विधानसभा चुनाव भी हार गए और 2022 में उन्हें लग रहा था, और वो Congress अं-, पार्टी के अंदर रहते हुए भी उस समय akhilesh yadav की तारीफ कर रहे थे और वो ऐसे नेता थे, ऐसे मुस्लिम चेहरा थे जो 2022 के विधानसभा चुनाव में Congress और Samajwadi Party के गठबंधन की बात कह रहे थे, जैसा गठबंधन 2017 में हुआ था, लेकिन वो चला ही नहीं और वो प्रयोग जो है akhilesh yadav का फेल हो गया था। तो खैर, इमरान मसूद शामिल हो गए Samajwadi Party में पिछले विधानसभा चुनाव से पहले, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला और वो अंदर ही अंदर खामोश रहे। अब जो चुनाव लड़ना चाहते हैं उसे टिकट ही ना मिले। कहा यह गया कि akhilesh yadav ने उन्हें इस बात का भरोसा दिलाया कि जब चुनाव खत्म हो जाएंगे और यूपी में Samajwadi Party गठबंधन की सरकार बन जाएगी, फिर हम आपको एमएलसी बना देंगे। लेकिन ना नामन तेल हुआ और तो राधा नाचेगी कैसे, कहावत आपने जरूर सुनी होगी। तो सरकार बनी ही नहीं akhilesh yadav की। अब जब सरकार नहीं बनी, योगी आदित्यनाथ दोबारा मुख्यमंत्री बन गए, बीजेपी की सरकार बन गई। और जब एमएलसी बनाने का मौका आया तो अभी हाल में जो एमएलसी बनाने का मौका आया तो उसमें इमरान मसूद को टिकट नहीं मिल पाया, वो नहीं बन पाए एमएलसी। आजम खान जो दूसरे, मतलब आजम खान Samajwadi Party के सबसे ताकतवर मुस्लिम चेहरा हैं, उन्होंने अपना खेल कर दिया और उनके समर्थक को, नेता को टिकट मिल गया और इमरान मसूद जो है वो मन महसूस कर रह गए।
अब वो अचानक से bsp जा रहे हैं, इसके पीछे की कहानी ये है कि वो चाहते हैं कि कुछ महीनों बाद जो चुनाव होने वाले हैं, निकाय चुनाव, उस निकाय चुनाव में अगर वहाँ से यानी saharanpur से मेयर का पद महिला के लिए आरक्षित हो गया तो इमरान मसूद तो नहीं, लेकिन उनकी पत्नी वहाँ से चुनाव लड़ेंगी bsp के उम्मीदवार पर, ऐसा कहा जा रहा है। अब mayawati की महिमा तो अपरंपार है, वो क्या कर दें ना कर दें, दो महीने बाद चुनाव होंगे, तीन महीने बाद क्या होगा वो नहीं कहा जा सकता। लेकिन फिलहाल जो खबरें आई हैं मेरे पास, जो जानकारी है यूपी के राजनीतिक हलकों से और bsp के खेमे से जो सूत्रों के हवाले से जानकारी आई, उसमें कहानी कुछ ऐसी ही है। और फिर जब 2024 का लोकसभा चुनाव होगा तो वो हो सकता है कि bsp से लोकसभा के उम्मीदवार हो जाए। एक बात और बता दूं आपको कि पिछली बार यानी 2019 के लोकसभा चुनाव में Samajwadi Party और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन था। इस गठबंधन में आरएलडी भी शामिल थी। तो 2019 में saharanpur से bsp के जो उम्मीदवार थे फजलुर रहमान, वो चुनाव जीत गए। यानी आज की तारीख में saharanpur से लोकसभा के सांसद जो हैं वो bsp के ही हैं। तो क्या उनके बदले इमरान मसूद चुनाव लड़ेंगे? अब ये सब तो आगे की बात है। बहरहाल ये है कि पश्चिमी यूपी का एक बड़ा मुस्लिम चेहरा bsp को हाथ लग गया है। पिछले विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से mayawati की हार हुई तो ये चीज सामने आई और ये आंकड़े भी कहते हैं, सीएसडीएस संस्था के जो आंकड़े हैं, सर्वे हैं जो चुनाव के बाद कराए गए थे, उसमें से ये जानकारी सामने आई कि मुसलमानों का एक मुश्त वोट वो Samajwadi Party को मिला, यानी एक बड़ा हिस्सा। मतलब इस तरीके से मुसलमानों ने लंबे अरसे बाद किसी एक पार्टी को इतना व्यापक जन समर्थन दिया था। यानी मुसलमानों ने mayawati का साथ छोड़ दिया था, मुसलमानों ने Congress का भी साथ नहीं दिया, मुसलमानों ने ओवैसी का भी उस हद तक साथ नहीं दिया, और mayawati को इस वक्त तलाश है मजबूत मुस्लिम चेहरों की, जिसकी बदौलत वो 2024 में और हाल के निकाय चुनाव में कुछ करिश्मा कर पाएं। ऐसे में डूबती नैया में सवार हो गए हैं इमरान मसूद। mayawati के लिए भी फायदे का सौदा है और इमरान मसूद के लिए भी। इमरान मसूद पिछले कई दिनों से लगातार ये बात अपने समर्थक नेताओं के साथ और अपने करीबियों के साथ कहते रहे हैं कि Samajwadi Party में मैं चला आया, मुझे पिछले विधानसभा चुनाव में टिकट भी नहीं मिला और अब तो मुझे सम्मान भी नहीं मिलता, और जिस पार्टी में सम्मान भी नहीं बचा तो वहां रहकर क्या करूंगा, इसीलिए वो चले जा रहे हैं bsp में। अब ये भी एक बात कही जा रही है, जो राजनीतिक पंडित हैं वो कह रहे हैं कि इतना जो मुसलमानों के हक में बात करने वाला, मोदी के खिलाफ इतने आ, मतलब आपत्तिजनक बयान देने वाले नेता को अगर bsp अपने खेमे में शामिल करती है तो हिंदू हिंदू वोट के बिदकने का भी खतरा है। लेकिन saharanpur एक ऐसी जगह है जो कहा जाता है कि दलितों के लिए, दलित और मुस्लिम ये दोनों परफेक्ट कॉम्बिनेशन है, ये दोनों एक साथ हो जाते हैं तो वो बहुत मजबूत गठबंधन हो जाता है। वहाँ का जो जाति गणित है ना, कि दलित और मुसलमान एक साथ हो जाएं तो फिर तो गाड़ी आगे बढ़ जाएगी, चुनावी गाड़ी जो है। इस लिहाज से इमरान मसूद के लिए भी फ़ायदे का सौदा है और bsp के लिए भी फ़ायदे का सौदा है। तो इमरान मसूद के आने से bsp को मजबूती मिली है। अब Samajwadi Party के पास से एक बड़ा मुस्लिम चेहरा ज़रूर चला गया है। हाल फिलहाल में अभी दो हफ्ते पहले की एक बात याद आ रही है मुझे, इमरान मसूद 2019 के लोकसभा चुनाव में भी Congress के उम्मीदवार थे और वहां उन्होंने मोदी को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भगोड़ा कहा था। और दो हफ्ते पहले इस मामले में एमपी एमएलए कोर्ट से उन्हें पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना भी हुआ, उन्हें सजा भी हुई है। इमरान मसूद जाने जाते हैं अपने विवादित बयानों के लिए भी। और काजी रशीद मसूद जो कि केंद्र में मंत्री भी रहे, Congress की सरकारों में भी रहे, और वो एक बड़े पश्चिम यूपी के एक बड़े मजबूत नेता माने जाते हैं। उसी परिवार से नाता रिश्ता है इमरान मसूद का। और इमरान मसूद इस बार पहली बार यूं कहें कि वो bsp में जा रहे हैं। शुरुआत तो उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की आरएलडी से की थी, बस एक ही बार विधायक रहे, लेकिन पश्चिमी यूपी के गांव-गांव में लोग उन्हें जानते हैं। वो और वो इसीलिए कि आप यूट्यूब पे जाइए, गूगल करिए, आप इतने सारे विवादित बयान मिल जाएंगे, इमरान मसूद के किस्से मिल जाएंगे आपको कि आप ढेर सारे आपको उनके बयान देखने मिलें, मिलेंगे आपको। तो इमरान मसूद की अचानक mayawati से मुलाकात हुई, आ, मिल भी लिए हैं और इस, इस बात की संभावना जताई जा रही कि पहले उनकी पत्नी लड़ेंगी, फिर कल को वो भी लड़ेंगे। तो एक तरीके से यूपी की राजनीति में इमरान मसूद का साथ छोड़ देना Samajwadi Party का, क्या ये वाकई में राजनीतिक तौर पर अखिलेश के लिए नुकसान और mayawati के लिए फायदे का सौदा है क्या? अब ये तो जनता तय करेगी। तब तक इंतजार कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।